हेलो एवरीवन, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का आपके पसंदीदा यूट्यूब चैनल Rama Sir में। आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं इंडियन exim bank, जी हाँ, जिसका रिक्रूटमेंट जारी हो चुका है, नई वैकेंसी है, बैंक में सीधी भर्ती का मौका दिया गया है, ऑल इंडिया भर्ती परीक्षा है जिसमें लास्ट डेट 10 नवंबर 2023 निर्धारित किया गया है। इंडियन exim bank जिसका नया नोटिफिकेशन जारी हो चुका है, उसी के बारे में हम आज की वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। Yes, we are discussing about Indian Exim Bank. जी हाँ, Indian Exim Bank management trainee यानी MT recruitment 2023 का नया नोटिफिकेशन जारी हो चुका है। Exim Bank advertisement number H R M oblique M T oblique two thousand twenty three twenty four oblique zero one के शॉर्ट डिटेल्स ऑफ नोटिफिकेशन का डिस्कशन आज के इस वीडियो में हम करने वाले हैं। लॉन्ग डिटेल्स के लिए यानी कि डिटेल्स जानकारी के लिए आपको सलाह दी जाती है, आप फुल नोटिफिकेशन डाउनलोड करके जरूर पढ़ें। डिस्कस करते हैं सबसे पहले इंपॉर्टेंट डेट्स के बारे में। तो जो हमारा एप्लीकेशन स्टार्ट हो रहा है वह एप्लीकेशन स्टार्ट हो रहा है 21/10/2023 से स्टार्ट हो चुका है। इसके लिए लास्ट डेट की बात करें तो 10/11 यानी 10 नवंबर 2023 इसके फॉर्म फिलअप करने की अंतिम तिथि निर्धारित की गई है। उसी दिन रात्रि 12 बजे तक आप फीस पेमेंट भी कर सकते हैं। एग्जाम इसका दिसंबर 2023 में होना सुनिश्चित हुआ है। जैसे ही क्लियर एग्जाम डेट आएगा हम अलग से वीडियो, सेपरेट वीडियो बना करके उसकी भी जानकारी आप सभी के बीच में पहुंचा देंगे। एडमिट कार्ड रिलेटेड जानकारी जैसे ही आती है एग्जाम से पहले एडमिट कार्ड रिलीज हो जाएगा, तो एग्जाम के पहले एडमिट कार्ड रिलीज होते ही हम आपको नई जानकारी दे देंगे एग्जाम से संबंधित और एडमिट कार्ड रिलेटेड संपूर्ण जानकारी के लिए आप हमारे चैनल पर बने रहें। एग्जाम जो होना है वह दिसंबर के अंतिम सप्ताह में होना है, इस बात को ध्यान रखेंगे। बात करते हैं एप्लीकेशन फीस की, तो जनरल और ओबीसी कैटेगरी के लिए छह सौ रुपये का शुल्क रखा गया है, जबकि SC ST, economical weak sections और दिव्यांग कैंडिडेट्स के लिए सौ रुपये का ही शुल्क निर्धारित किया गया है। ऑल कैटेगरी फीमेल्स, अगर फीमेल हैं वह जनरल है, ओबीसी है, एससी है, एसटी है, ईडब्ल्यूएस है या दिव्यांग कैंडिडेट है, सभी के लिए सिर्फ और सिर्फ सौ रुपये का शुल्क रखा गया है। शुल्क का भुगतान आप debit card, credit card, net banking fees mode से कर सकते हैं। ऑनलाइन ही फीस स्वीकार होंगे, ऑफलाइन किसी भी प्रकार का शुल्क देय नहीं है। बात कर रहे हैं हम exim bank management trainee के बारे में जिसका रिक्रूटमेंट जारी हो चुका है। Exim bank management trainee notification 2023, age limit की बात करें तो 1/10/2023, जी हाँ 1/10/2023 से इसके आयु की गणना की जाएगी, जिसमें न्यूनतम आयु सीमा की बात करें तो 21 वर्ष निर्धारित किया गया है, जबकि अधिकतम आयु सीमा 28 वर्ष निर्धारित की गई है। एज में छूट भी दी जाएगी। Indian Exim Bank management training अर्थात एमटी Recruitment rules 2023 के अकॉर्डिंग ही आपको आयु में छूट प्रदान की जाएगी। बात करते हैं टोटल वैकेंसी के बारे में, तो Exim Bank MT recruitment 2023 total vacancy details की बात करें तो कुल 45 पदों पर यह वैकेंसी निकाली गई है। कुल 45 पोस्ट निर्धारित किए गए हैं, जिसमें दो पोस्ट निर्धारित किए गए हैं अलग अलग। इसके बारे में हम बात कर लेते हैं, एक डिजिटल टेक्नोलॉजी के लिए है, एक बैंकिंग ऑपरेशंस के लिए है। इन दोनों का डिस्कशन हम इसी वीडियो में करने वाले हैं। देख सकते हैं आप, Management Trainee अर्थात एमटी के बैंकिंग ऑपरेशंस के लिए जो पोस्ट निर्धारित किया गया है वह कुल 35 पदों पर निर्धारित की गई है संख्या 35 पोस्ट निर्धारित किए गए हैं। दो इसमें दिखा दे रहे हैं अभी, और एक पोस्ट निर्धारित किया गया है। जो भी छोटे छोटे पोस्ट हैं उनके बारे में भी हम आपको जानकारी देते रहेंगे। तो कुल 35 पदों पर Management Trainee यानी एमटी के बैंकिंग ऑपरेशंस के पोस्ट निर्धारित किए गए हैं। क्वालिफिकेशन की बात करें तो इसमें पास या फिर अपीयरिंग एमबीए, एमबीए पास लोग या अपीयरिंग वाले भी इसमें मान्य हैं, या PGDCA with finance, PGDCA post graduate diploma होना चाहिए लेकिन फाइनेंस में, और सीए अर्थात या फिर आप सीए पास हो, पास आउट हो या अपीयरिंग हो। Minimum 60% marks in graduation, और ग्रेजुएशन में साथ ही साथ आपको 60% मार्क गेन करना आवश्यक है, यानी आपका 60% मार्क होना चाहिए। इसके अलावा सेकंड पोस्ट है हमारा Management Trainee एमटी के डिजिटल टेक्नोलॉजी के लिए कुल 7 पद सृजित किए गए हैं, जिसमें बीई और BTech degree in computer science और इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी या फिर इलेक्ट्रॉनिक्स और कम्युनिकेशन, इलेक्ट्रॉनिक एंड कम्युनिकेशन से या फिर एमसीए होना चाहिए। इसके अलावा Management Trainee में राजभाषा के लिए भी 2 पद सृजित किए गए हैं। इसमें master degree in Hindi with English as a compulsory subject at degree level, यानी आपका डिग्री लेवल पर, स्नातक लेवल पर आपका मास्टर डिग्री में आप हिंदी से हो लेकिन स्नातक में इंग्लिश होना कंपलसरी सब्जेक्ट है। इसके अलावा मास्टर डिग्री इन इंग्लिश, अगर आप मास्टर डिग्री इंग्लिश से हैं तो हिंदी होना चाहिए आपका डिग्री लेवल पर। फिर से समझ लेंगे, आप इंग्लिश से में हैं तो आपके बी ए, बी ए में हिंदी होना चाहिए कंपलसरी। अगर बी ए आप एम ए हिंदी से हैं तो आपका बी ए में इंग्लिश कंपलसरी होना चाहिए। ये इसके लिए क्वालिफिकेशन निर्धारित किया गया है। इसके अलावा आप देख सकते हैं master degree in any subject other than Hindi और English with Hindi and English as a compulsory subject in degree level. अगर आप हिंदी इंग्लिश डिग्री लेवल पे लिए हैं तो आप मास्टर किसी भी डिग्री से हैं, किसी भी सब्जेक्ट से हैं, कोई दिक्कत नहीं, आप फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। अधिक जानकारी के लिए आप नोटिफिकेशन पढ़ना बिल्कुल ना भूलें। Management Trainee एडमिनिस्ट्रेशंस की बात कर लें, एमटी के एडमिनिस्ट्रेशंस के पोस्ट की बात करें तो एक पद समावेशित किया गया है, जिसमें बीई और BTech degree in civil, electrical engineering with 60% marks और master degree in Hotel and hospitality management with 60% mark. महत्वपूर्ण क्या है, आपके पास 60% का मार्क होना आवश्यक है, यानी 60% मार्क के साथ ही आप उत्तीर्ण हो तभी आप यह फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। Exim bank management training examination 2023 के एग्जाम डिस्ट्रिक्ट डिटेल्स की बात कर लें तो इसमें अलग-अलग जनपदों में ये एग्ज़ाम सुनिश्चित होना हुआ है, <clears throat> जिसमें अहमदाबाद, बेंगलुरु, बिलासपुर, भोपाल, भुवनेश्वर सम्मिलित किए गए हैं। इसके अलावा चंडीगढ़, मोहाली, चेन्नई, चंडीगढ़ का मोहाली, चेन्नई, गुवाहाटी, हैदराबाद, जोधपुर, कलकत्ता और लखनऊ को सेंटर बनाया जाएगा। नागपुर, मुंबई, नवी मुंबई, इसके अलावा थाने यानी मुंबई में आपका Navi Mumbai, Thane, M M R regions, Delhi N C R और पटना सेंटर्स बनाए जाएंगे। ये शहर जो आपके हैं ये एग्ज़ाम डिस्ट्रिक्ट्स के लिए चयनित किए गए हैं। इन्हीं शहरों में आपके एग्ज़ाम्स आयोजित होंगे। इस चीज़ में से आप जो ध्यान देंगे, जहां आपका नज़दीकी होगा वहीं पर आपका सेंटर रखा जाएगा। ये बहुत ही सुटेबल तरीके से फॉर्म फिलअप कराए जा रहे हैं, फॉर्म को लिया जा रहा है। Exim bank management training examination 2023 के डिस्ट्रिक्ट वाइज डिटेल्स के बारे में हमने संपूर्ण जानकारी डिस्कस कर दिया है। एक बार फिर से क्लियर करवा देते हैं, फिर से आप देख लें जो भी जानकारी प्राप्त करना चाहते हैं। डिस्ट्रिक्ट के बारे में फिर से क्लियर करा दें तो अहमदाबाद, बेंगलुरु, बिलासपुर, भोपाल, भुवनेश्वर, चंडीगढ़ का मोहाली, चंडीगढ़, मोहाली, चेन्नई, गुवाहाटी, हैदराबाद, जोधपुर, कोलकाता, मुंबई, लखनऊ, नागपुर, नवी मुंबई, थाने, एमएमआर रीजन और इसके अलावा दिल्ली एनसीआर और साथ ही साथ बिहार का की राजधानी पटना को जो है सेंटर बनाया गया है। इसके अलावा दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आ रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, अधिक से अधिक दोस्तों को शेयर करें। चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद ऑल नोटिफिकेशन ऑन करना बिल्कुल भी ना भूलें, ताकि मैं जब भी वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलता रहे। इसके लिए आपको नोटिफिकेशन में जा करके ऑल नोटिफिकेशंस को ऑन करना है। मैं किसी भी प्रकार की वीडियो अपलोड करूंगा वैकेंसी रिलेटेड जानकारी के बारे में तो उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलता रहेगा। अधिक जानकारी के लिए आप हमारे कमेंट बॉक्स में भी कमेंट कर सकते हैं, या आपको हमारे चैनल के डिस्क्रिप्शन में ही आपको हमारे इस ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक मिल जाएगा, वहां से जाकर के आप संपूर्ण वैकेंसी डिटेल्स के बारे में जानकारी प्राप्त कर सकते हैं, या आप वहीं से संपूर्ण जानकारी के साथ साथ आप नोटिफिकेशन को भी डाउनलोड करके देख सकते हैं। अगर किसी प्रकार की क्वेरी रह गई है, कोई और जानकारी प्राप्त करना चाहते हैं तो आप हमारे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं। वहां से भी आप हमें कमेंट के माध्यम से भी जुड़ सकते हैं, या अगर आपको कमेंट के माध्यम से परेशानी हो रही है, रिप्लाई नहीं मिल रहा है, तो आप हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए, अर्थात चैनल के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए, वहां आपको मेरा मोबाइल नंबर मिल जाएगा। वहां से आप मुझे डायरेक्टली कॉल करके भी कोई भी जानकारी ले सकते हैं। अगर आप कोई सुझाव या सलाह देना चाहते हैं तो भी आप वहीं से जानकारी या सलाह सुझाव दे सकते हैं, आपका सुझाव सर्वोपरि होगा। तो आज की वीडियो के लिए बस इतना ही दोस्तों, मिलेंगे आप सभी से एक नई वैकेंसी डिटेल्स के साथ, एक नए वीडियो के साथ, एक नई जानकारी के साथ। बने रहिए आप हमारे चैनल में। नए वीडियोस के लिए ऑल नोटिफिकेशन को जरूर ऑन करें। मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ। Till then good bye, thank you.